प्रेस ते बेल आइकन तो नेवर मिस्स वीडियो फ्रॉम टेस्ट बॉक डॉट कॉम नमशकार दोस्तों और वेलकम टु दिस वीडियो आज हम बात करेंगे यॉनाइटे नेशन्स के चैंपियन ओफ दी अर्थ अवार्ड के बारे में ये अवार्ड भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और फ्रेंच प्राइम मिनिस्टर इमानियोल माकरों को दिया गया था लेकिन क्या आप जानते हैं कि इमानियोल माकरों को ये अवार्ड किस वजह से दिया गया अगर आप इसका जवाब जानते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताएं इस वीडियो के बीच में आपको इसका जवाब ज़रूर मिल जाएगा भारत की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वैश्विक ख्याती अर्जत की जब उनाइटेड नेशन्स के सेक्रेटरी जनरल एंटोनिया गुतेरिश ने उन्हें चैंपिन अफ दी अर्थ अवाड प्रस्तुत किया ये उनाइटेड नेशन्स द्वरा दिया गया एक उच्छतम एंवाइर्मेंटल अवाड है प्राइम मिनेस्टर नरेंद्र मोदी और फ्रेंच प्रेसिडेंट इम्मानियोल माकरॉन को पॉलिसी लीडर्शिप श्रेणी में ये अवाड प्रस्तुत किया गया पुरिसकार की खोशना 26 सितंबर 2018 को नियू यूउक में 73rd United Nations General Assembly में की गई अवाड की अनाउंस होने के बाद 3rd October 2018 को नई दिल्ली में नरेंद्र मोदी जी को ये अवाड प्रस्तुत किया गया फ्रेंच प्रेसिडेंट इम्मानियोल माकरॉन को परियावरन के लिए वैश्विक समझोता यानि की Global Pact on Environment के लिए ये अवाड प्रस्तुत किया गया जबकि भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को उनके International Solar Alliance यानि की अंतराष्ट्रियस सौर गटबंदन के लिए और 2022 तक उनके प्लास्टिक को पुरी तरीके से खतम करने की वचन बध्धता के लिए दिया गया तेरा साल पुराने इस Champions of the Earth अवाड ने कई दर्जनों अनुकर्णी या इंडिविज्वल्स और और अगोनाईजेशन को रेकिगनाईज किया है अब तक इस पुरस्कार ने कई नेताओं से लेकर के जमीनी कार्य करताओं तक 84 पुरस्कार विजयताओं को सम्मानित किया है International Solar Alliance सदस्य राष्टों में सौर उर्जा को बढ़ावा देने के लिए Tropic of Cancer और Tropic of Capricorn के बीच बसने वाले देशों की एक Inter-Governmental Organization है अंतराष्ट्य सौर गठवंदन परियावरन को सुधारनी की मोर्चे पर एक महतोपूर्ण प्रगती के रूप में माना चाता है भारत 121 से United Nations की 193 सदस्यों को International Solar Alliance का मेंबर बनाने का प्रस्ताव देना चाता है ये अवार्ड नरेंद्र मोदी जी के 2022 तक प्लास्टिक के वस्तुएं जैसे की प्लास्टिक स्ट्रॉउज, प्लास्टिक बाग्स और प्लास्टिक बोतलों को पूरी तरीके से खतम करने के उद्देश को रेकगनाईज करता है Union Environment Minister हर्षवर्धन ने जून में World Environment Day के अवसर पर इस Target का Announcement किया था इस अवसर पर मोदी जी ने ये भी कहा कि भारत Clean Sea Campaign में शामिल होने और हमारे महसागरों को बचाने के लिए भी कार्य कर रहा है United Nations Champion of the Earth Award को पाने के बाद नरेंदर मोदी जी ने भारत के लोगों को संबोधित करते हुए एक आर्टिकल भी लिखा जिसका नाम था In Harmony with Mother Nature तो ये थी United Nations Champion of the Earth Award के बारे में एक डीटेल जानकारी ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें टेस्ट्बू के YouTube चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें इस वीडियो को देखने के लिए thank you and all the best